एवरीवन, हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास फोर्थ का मैथ्स, ठीक है। और कौन सा चैप्टर स्टार्ट कर दिया था हम लोगों ने? चैप्टर थर्ड, ठीक है। आइए देखते हैं। पिछले वीडियो में मैंने आपको पेज नंबर ट्वेंटी सेवन तक करवा दिया था। टू भीमबेटका, काय के बारे में पढ़ेंगे हम यहाँ पे? भीमबेटका, भीमबेटका के बारे में पढ़ेंगे। After the buses are refilled the journey started again. Now the children are told that they are stopping at Bhimbetka. ठीक है, बसों में डीजल भरवाने के बाद यात्रा फिर से शुरू हो गई। ठीक है, अब बच्चों को, बच्चों को यहाँ बताया गया कि अब वे पहले कहाँ रुकेंगे? भीमबेटका में रुकेंगे। तो अंजन ने कहा कि व्हाट इज़ भीमबेटका, ये भीमबेटका क्या है? तो मिस, मिस रैना ने बोला कि it is a place with lots of caves and cave paintings made by peoples ten thousand years ago. ठीक है, यहाँ क्या है, एक जगह है जहाँ क्या है, बहुत सारी गुफाएँ हैं और जो गुफाओं में क्या बहुत सारी चित्रकारी की गई है जिसे दस हज़ार साल पहले बनाया गया था। कितने साल पहले बनाया गया था? दस हज़ार साल पहले बनाया गया था। तो किसने कहा? सुमोतो ने कहा कि टेन थाउजेंड सा, साल ईयर्स, दस हज़ार साल। I can not even think of one thousand years back. ठीक है, मैं तो सौ साल पहले के बारे में भी, मैं तो एक हज़ार साल पहले के बारे में भी नहीं सोच सकता। किसने कहा ये? सुमोतो ने कहा। फिर गोपी ने क्या कहा? ओह, one thousand years is a big things. ओह, एक सा, एक हज़ार साल तो बहुत होते हैं, मैं तो I can't even think of one hundred years, मैं तो सौ साल पहले के बारे में भी नहीं सोच सकता। आगे किसने कहा? गौरी ने कहा कि I can think of hundred years because my father's grandmother's is hundred years old. मैं सौ साल के बारे में सोच सकती हूँ क्योंकि मेरे पिताजी की कौन दादी माँ कितने साल की है? सौ साल की, हंड्रेड ईयर्स की है। तो किसने कहा? मंजीत ने कहा that means, that means caves are almost hundred great grandmothers old. ठीक है, इसका मतलब ये गुफाएँ लगभग सौ परदादी माँ जितनी पुरानी है। कितनी पुरानी है? सौ परदादी माँ पुरानी। एवरीबडी बर्स्ट इनटू लाफर, हा हा हा। ठीक है, सभी जोर जोर से हंस पड़े, हा हा हा। आगे क्या हुआ कि now the children are really excited to see the caves paintings. It is about one o eleven o'clock when they reach Bhimbetka. बच्चे गुफाओं में की गई चित्रकारी को देखना चाहते थे तो लगभग ग्यारह बजे वो कहाँ पहुँचे? भीमबेटका में पहुँचे। ठीक है, अब यहाँ पे क्या दे रखा है? Wow, even ten thousand years ago. ठीक है, कमाल है, दस साल पहले भी ये इतनी अच्छी चित्रकारी करते थे ये चट्टानों पे इस तरह से। ओह, this rocks are thousand of years old. अरे ये चट्टानें हजारों साल पुरानी हैं।
अब किसने कहा? शंकर ने कहा कि this painting also have very big bisons hi I got an idea I will count the bisons and you count the deer in the paintings ठीक है, इस चित्र में बहुत बड़े बड़े सांड बने हुए हैं, बाइसन्स बने हुए हैं ना, सांड बने हुए हैं। अरे मुझे एक बात सूझा है कि इन चित्रों में मैं सांडों को गिनता हूँ और तुम काय को गिनो, हिरन को गिनो। ये चित्र यहाँ पे दे रखे ना इसमें, ठीक है। तो किसने कहा? बोनोमला ने कहा कि I will count people, let us see which are the most bisons deer और पीपल्स। मैं लोगों को गिनता हूँ, देखते हैं कौन ज़्यादा है, सांड, हिरन या लोग। अब आगे है, देखो यहाँ पे इसने काउंट करे बाइसन्स को, है ना, किसको, सांड को काउंट करे, thirty four, thirty five, thirty six, thirty seven, पूरे कितने, थर्टी सेवन, और डियर हिरन कितने हैं, वन हंड्रेड सेवेंटी। अब यहाँ पे पूछा है कि how many more deer are there than bisons, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे क्या दे रखा है कि यहाँ पर सांड से हिरन कितने ज़्यादा है, तो देखो यहाँ पे हिरन कितने वन हंड्रेड सेवनटीन और सांड कितने थर्टी सेवन, तो वन हंड्रेड सेवनटीन में से कितने माइनस कर दिए, थर्टी सेवन, तो कितने ज़्यादा है यहाँ पे हिरन सांड से, एट्टी, एट्टी ज़्यादा है। अब आगे दे रखा है कि but Bonomala is the happiest, happiest because the number of peoples is even more than the number of deer and bisons together have count is less than two hundred. ठीक है, लेकिन बोनोमला सबसे ज़्यादा खुश थी क्योंकि लोगों की संख्या जो थी वो सांडों और हिरणों की संख्या दोनों को मिलाकर कुल मिलाकर उनसे ज़्यादा थी, लेकिन उनकी गिनती कितनी थी, टू हंड्रेड के अंदर थी। तो देखो यहाँ पे पूछा है कि how many peoples must Bonomala have counted, उसने कितने लोगों को गिना। तो यहाँ पे क्या दे रखा है कि सांड और हिरन, ठीक है, दोनों को कुल मिलाकर भी उनसे भी ज़्यादा। तो यहाँ पे अगर इन दोनों को मिलाते हैं वन हंड्रेड सेवनटीन और थर्टी सेवन को अगर हम प्लस कर रहे हैं तो कितना आ रहा है, देखो सेवन सेवन फोर्टीन, फोर्टीन का फोर वन कैरी, ठीक है, तो इस टाइप से तो ये इन तीनों से भी ज़्यादा ये हो रहा है वन हंड्रेड सेवेंटी सेवन, ठीक है। अब इनका टोटल देख लेते हैं हम कि इनका टोटल कितना हो रहा है, देखते हैं काय काय का। देखिए वन हंड्रेड सेवनटीन, ठीक है, ये हो गए हिरन और ये थर्टी सेवन, ये क्या हो गए, सांड हो गए, तो इनके प्लस से भी ज़्यादा है लोगों की संख्या। सेवन सेवन फोर्टीन, फोर्टीन का फोर वन कैरी, वन और वन टू, टू और टू है ना, वन और वन टू और फाइव, तो वन हंड्रेड फिफ्टी सेवन। तो यहाँ पे ऑप्शन में वन हंड्रेड फिफ्टी सेवन है क्या, हाँ है, ठीक है, पर उनसे भी ज़्यादा है, पर काय के अंदर है, टू हंड्रेड के अंदर है, तो ये वाला हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है।
अब आगे दे रखा है कि the guide tells them that there are six hundred cave paintings in all. ठीक है, गाइड ने बताया कि यहाँ कुल मिलाकर कितनी केव है, कितनी गुफाएँ हैं, सिक्स हंड्रेड गुफाएँ हैं। तो it is time to leave Bhimbetka. ठीक है, अब भीमबेटका से चलने का समय हो गया था। They have spend one one hour there. ठीक है, आखिरकार अब वो लोग भोपाल की ओर निकल चुके थे ना, यहाँ पे कि they should reach there is less than one hour at about. ठीक है, आखिरकार अब वो लोग भोपाल की ओर चल पड़े। अब उन्हें वहाँ एक घंटे से भी कम समय में लगभग वो लोग पहुँच जाएँगे। ठीक है, तो वो कब तक पहुँचेंगे, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन में क्या जाएगा, वो बारह बजे तक एक घंटा तो वहीं बिता चुके थे, तो वो एक घंटे से भी कम समय लग रहा है, तो लगभग एक बजे तक वो लोग वहाँ पे पहुँच जाएँगे, है ना। अब आगे देखते हैं, लंच टाइम। ठीक है ना, खाने का समय हो गया है, लंच टाइम है ना, भोजन का समय। The children are hungry by this time so they take out their lunch packs. ठीक है, बच्चों को अब तक भूख लग चुकी थी, इसलिए उन्होंने अपने अपने खाने के डिब्बों को खोल लिया। ठीक है, biscuits, oranges and bananas also distributes in all the buses. ठीक है, बिस्कुट, संतरे और केले भी सभी बच्चों में बांटे गए। Each child to be given one orange. ठीक है, हर बच्चे को एक एक संतरा, एक एक केला और कितने बिस्किट दिए गए, पाँच पाँच बिस्किट दिए गए। तो all the children take oranges and biscuits but thirty eight children do not take banana. सभी बच्चों ने संतरे और बिस्किट लिए, पर थर्टी एट बच्चों ने क्या नहीं लिए, केले नहीं लिए। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान रखना है कि सभी को एक एक ऑरेंज, एक एक बनाना और फाइव फाइव बिस्किट सभी बच्चों ने क्या लिए, ऑरेंज भी लिए, बिस्किट भी लिए, पर थर्टी एट स्टूडेंट ने केले नहीं लिए हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि how many oranges, biscuits and banana are distributes, कितने संतरे, कितने बिस्किट और केले बांटे गए। तो देखते हैं, सबसे पहले क्या निकाल लेते हैं अपन, ऑरेंजेस तो सभी को दिए गए हैं ना, यहाँ पे क्या बनानास। अब बनानास निकाल लेते हैं कि कितने बच्चे ने बनानास लिए। तो देखो टोटल स्टूडेंट कितने थे, टू हंड्रेड टेन, ठीक है, और कितने ने नहीं लिए, थर्टी एट ने नहीं लिए, तो यहाँ पे माइनस कर देंगे टू हंड्रेड टेन में से, टेन में से एट माइनस करें तो कितने हो गए, टू, यहाँ पे ज़ीरो है ना, तो यहाँ पे इसने इससे ले लिया तो टेन में से थ्री गए तो कितने, सेवेंटी टू, मतलब सेवेंटी टू स्टूडेंट ने बनानास लिए। अब यहाँ पे बिस्किट निकालते हैं कि एक एक बच्चे को पाँच पाँच बिस्किट दिए गए, फाइव फाइव, तो टोटल कितने थे वो? टू हंड्रेड टेन थे, है ना। तो टू हंड्रेड टेन का फाइव में मल्टीप्लाई कर दिया तो यहाँ पे कितना हो गया? वन थाउजेंड फिफ्टी, ठीक है। इतने बच्चे ने इतने बिस्किट दिए गए बच्चों को, है ना। Manjeet and Bannu quickly finish their lunch and start asking puzzle to pass the time. Manjeet और भानु ने जल्दी जल्दी अपना खाना खाया और समा, समय बिताने के लिए पहेलियाँ बुझाने लगे। मंजीत ने कहा कि tell me the number which is the actually between hundred and one hundred fifty. मुझे वह संख्या बताओ जो हंड्रेड और वन हंड्रेड फिफ्टी के बिल्कुल बीच में पड़ती हो। भानु ने कहा one hundred twenty, no. One hundred thirty, no. It is one hundred twenty five. बीच में कौन सी पड़ती है? वन हंड्रेड और वन हंड्रेड फिफ्टी के वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव ही पड़ती है। तो मंजीत, मंजीत ने कहा राइट, ओके, यू अस नाउ, बिल्कुल ठीक, अब तुम पूछो। Other children join in, everyone is asking puzzling questions, ठीक है। तभी और भी बच्चे उनमें शामिल हो गए और वे सभी तरह तरह की पहेलियाँ बुझाने लगे। आई गेव फोर टॉफीज, ठीक है, I gave four toffees is to four of my friends and three toffees are left with me, how many toffees did I have, ठीक है। मैंने चार चार टॉफ़ी अपने चार दोस्तों में बांट दी, ठीक है। मैंने कितनी चार चार टॉफ़ी अपने चार चार दोस्तों में बांट दी, तीन टॉफ़ी फिर बच गई, तो कुल कितनी टॉफ़ी मेरे पास थी? तो देखिए four four toffee four four दोस्तों में बांट दी, तो कितना हो गया? फोर फोर ज़ा फोर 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 टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, और तीन टॉफ़ी मेरे पास और बच गई, ठीक है। तो कितनी हो गई? सिक्सटीन और थ्री कितने हो गए? नाइनटीन। मतलब कितनी टॉफ़ी थी मेरे पास? नाइनटीन टॉफ़ी थी। इस तरह से ये वाले क्वेश्चन भी है। देखो ये पहली एक और समझा देती हूँ कि what number can you make using three five seven, you can make three hundred fifty seven and five hundred fifty seven, what others. Three five four seven अंकों को मिलाकर तुम कितनी संख्याएँ कितनी संख्याएँ बना सकते हो? यहाँ पे दो संख्या बना के दे रखी है, तो एक कौन सी हो जाएगी? Seven five three, seven hundred fifty three, ठीक है। इस तरह से ये पूरी पहेली हो जाएगी। देखिए ये है ना, ये भी आपको सोल्व करना है इनको, ओके।